कई बच्चों का एक सवाल राता है कि तर फिजिक्स में इतने सारे फर्मूले हैं फर्मूलास को याद कैसे गरे या आप कैसे इनको याद रखते हैं यार मैं किलरली बता तो 30 से 35 चेप्टर अपने पास और 30 से 35 चेप्टर में लगबग 100 से 1500 फर्मूला है इतना सारा याद करना बहुत तफ काम हो जाता है तो हम कैसे याद करते हैं इसका मैं एक तुम्हें सिंपल सा फंडा बताता हूँ चैप्टर्स को कैटेगरी में डिवाइड कर लो जैसे कि एक कैटेगरी आ गया मेकैनिक्स का एक category आ गया Electrodynamics का एक category आ गया Heat and Thermodynamics का एक आ गया पुड़ा वेब का module Optics का module Modern Figes का module और फिर कुछ cheat PTA topic जिसे की में से specific topic हो गया हमने इन category में डिवाइड कर लिया अब जिसे मैं तुम्हें बताओ कि पूरी mechanics में formulas है ही नहीं मतलब यू मान के चलो formula नहीं होता सबसे important बात यह है जिसको आप easily cover कर सकते हो सबसे ज़्यादा formula जिसे पाया जाता है वो होता है optics और electrodynamics तो आपको करना क्या है electrodynamics में जो electrostatic का part होता है magnetism का part होता है और जो अपना gravitation का part होता है इसमें कई सारे formula जो होते हैं एक दूसरे के similar होते है जिसे आप electrostatic का सारा formula याद कर लेते हो तो gravitation automatically याद हो जाएगा magnetism में भी कई जगा आपको help मिल जाएगा तो यानि कि करना क्या है कि तीनों part को आपको एक साथ revise करना है ताकि आपको समझ में आए कि तीनों में similarity कहाँ पे है board model, atomic structure, chemistry में याद करो या physics में याद करो सेम है दूसरा ही होता है कि एक topic आपका heat and thermodynamics आप thermodynamics में gaseous state का rms velocity की बात करें या thermodynamics में processes की बात करें formula बिल्कुल सेम होता है बस sign convention का reference होता है तो यार formula याद करने के लिए आपको एक तो technique अपनानी पड़ेगे जिससे आप चीजों को बिल्कुल mind में fit कर सको जैसे मैंने अल्रेडी तुमें बता दिया जो chemistry और physics में common topics होते है उनके formulas को तो किसी एक में याद करो दोनों में फायदा देगा और जो common topics नहीं होते है उनका तोड़ खोजो कि ये chapter का formula electrostatic का formula ditto gravitation में use होता है या फिर electrostatic का कही सारा dipole आपole का formula जो होता है वो magnetism में use होता है तो यार अपने कोई similarity खोज नहीं है ऐसा नहीं कि उसका भी याद करने इसका भी याद कर रहे तो इससे आप चीजों का बहुत easy कर सकते है optics के formula को याद करने के लिए आप optics का mind map बना लो तो आप formula easily याद कर पहोगे optics का mind map मैंने already YouTube पे वीडियो बनाया हुआ है तो आप वहाँ से देखकर help ले सकते हो ठीक है तो mind map से भी formula revise करना बहुत simple हो जाता है मिलते हैं अगले वीडियो में Bye, take care, all the best